Hello everyone, once again welcome back to my channel jaya's lookbook. So guys, आज मैं आप लोगों के साथ ये वाली ब्यूटीफुल सा बिल्कुल waterproof Chhath Puja makeup look आपके साथ शेयर किया है। इस लुक को मैंने पॉन्ड्स बीबी क्रीम से क्रिएट किया है। एंड अगर आप जानने के लिए इंटरेस्टेड हो पॉन्ड्स बीबी क्रीम से किस तरीके से मैंने ये वाली वाटरप्रूफ मेकअप लुक क्रिएट किया है, सो इस वीडियो को एंड तक जो देखेगा, I hope कि आप लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। So without further ado let's get started.
So friends, सबसे पहले मैंने यहाँ पे डाबर का रोज़ वाटर अप्लाई किया है। तो आपके पास जो भी टोनर है या फिर आपके पास अगर कोई और ब्रांड का रोज़ वाटर है तो आप उससे अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे निविया सॉफ्ट का मॉइस्चराइज़र लिया है, क्योंकि अभी विंटर सीजन आ चुका है तो आपको थोड़ा सा हैवी मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना है, तो आप निविया मॉइस्चराइज़र को ट्राई कर सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे मार्स का लिप लाइनर अपना आईब्राउज को फिल एंड ड्रा किया है। और ये वाली जो लिप लाइनर है ये थोड़ा सा ग्रे शेड में है, तो इसी के हेल्प से मैंने अपना आईब्राउज को फिल कर लूँगी। आपके पास अगर पेंसिल है तो पेंसिल से कर सकते हो या फिर आप इस तरीके से ये वाले हैक को ट्राई कर सकते हो। तो इस तरीके से सबसे पहले मैंने एक लाइन ड्रा कर लूँगी, उसके बाद मैंने फिल कर दूँगी। और फ्रेंड्स, आज का जो makeup look है ये बिल्कुल बजट फ्रेंडली है एंड बहुत इजी तरीके से मैंने इस लुक को कंप्लीट किया है। और ये वाली जो makeup look है ये बिल्कुल वाटर प्रूफ है, तो आप बेझिझक कर सकते हो। एंड इस तरीके से मैंने फिल करने के बाद एक स्पूली ब्रश के हेल्प से सब कुछ अच्छे से ब्लेंड कर दिया है इस तरीके से। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे क्यू टिप्स ले लिया है या फिर कॉटन बाड सब बोल सकते हो, उसको लेके यहाँ पे मैंने गार्नियर माइसेलर वाटर थोड़ा सा लेके इस तरीके से क्लीन कर लिया है। आप अगर इस तरीके से आईब्राउज फिल करने के टाइम पे मैसी हो जाते तो आप इस तरीके से क्लीन कर सकते हो। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे पॉन्ड्स का बीबी क्रीम यूज़ किया है, ये आपको अंडर 60 रुपीज़ में मिल जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने पूरे फेस पर सबसे पहले अप्लाई कर लिया है। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर से बहुत अच्छे से डैप कर लिया है। एंड ब्यूटी ब्लेंडर को ऑब्वियसली आपको पानी में डिप करने के बाद ही अप्लाई यूज़ करना है। तो इस तरीके से मैंने बहुत अच्छे से सब कुछ ब्लेंड कर लूँगी। एंड यहाँ पे आज कोई भी कंसीलर मैंने यूज़ नहीं किया है, तो सेम पॉन्ड्स बीबी क्रीम को ही मैंने as my eye shadow base eyelid पर भी अप्लाई किया है। उसके बाद देखो यहाँ पे मैंने ब्लू हेवन का ये वाली लूज़ पाउडर लिया है एंड थोड़ा सा अंडर आई पे एंड जॉ लाइन पे इस तरीके से मैंने अप्लाई करके थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी। एंड आई शेडो बेस को भी मैंने इसी पाउडर से सेट कर लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है hilari rodha का eye shadow palette in the shade 02। And ये वाला आई शेडो पैलेट आपको अंडर 100 रुपीज़ मिल जाएंगे। तो मैंने दो का कॉम्बो पैक लिया था, मुझे बहुत अफोर्डेबल प्राइस में मिल गया था, मुझे इस 60 रुपीज़ पड़ा था। तो इस तरीके से आप ऑफ़र में ले सकते हो ऑनलाइन से। उसके बाद देखो यहाँ पे मैंने एक रेड शीट को पिक किया एंड इस तरीके से क्यूटिप्स के हेल्प से इस तरीके से क्रीज लाइन से लेकर लीड तक मैंने मिडिल पे थोड़ा सा मैंने छोड़ा है एंड पूरे इस तरीके से अप्लाई किया है क्रीज लाइन पे एंड इनर कॉर्नर पे एंड आउटर कॉर्नर पे। इस तरीके से अप्लाई करने के बाद ये वाली जो गोल्डन काइंड ऑफ शेड इसको लेकर के मिडिल पे मैंने प्लेस किया है। बहुत इजी एंड बहुत ही सिंपल आई मेकअप है, तो डे टाइम के लिए बहुत अच्छा है। तो इस तरीके से आप छठ पूजा पे रेडी हो सकते हो। तो इस तरीके से दोनों आई मेकअप को मैंने कंप्लीट कर लिया है। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे ये वाला जो पीच काइंड ऑफ शेड है इसको लेकर के एज ए ब्लाशर मैंने अप्लाई किया है सेम आई शेडो पैलेट में से। इस तरीके से आप देख सकते हो। तो ब्लाशर अप्लाई करने के बाद यहाँ पे मैंने मार्स का काजल अप्लाई किया है लोअर वाटर लाइन पे एंड अपर वाटर लाइन पे एंड लोअर वाटर लाइन पे थोड़ा सा मैंने थिकली काजल अप्लाई करूँगी। एंड गाइस आज जो भी प्रोडक्ट मैंने यूज़ किया है सारे प्रोडक्ट के डिटेल्स विथ बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो चेकआउट जरूर कीजिएगा। और इसके बाद मैंने अब देख सकते हो दोनों आइज़ पे बहुत अच्छे से काजल को अप्लाई कर लूँगी। सो नेक्स्ट मैंने यहाँ पे आईलाइनर के लिए लैक्मे का इंस्टा लाइनर ले रही हूँ एंड इस लाइनर को मैंने थोड़ा सा थिकली अप्लाई करूँगी एंड कोई भी विंग्स मैंने यहाँ पे क्रिएट नहीं करूँगी, बट थोड़ा सा थिकली मैंने अप्लाई किया है। आप देख सकते हो दोनों आइज़ पे मैं सेम तरीके से लाइनर को अप्लाई कर लूँगी। एंड मैंने यहाँ पे सेम लाइनर को ही एज ए मस्कारा मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है। तो एक स्पूली ब्रश के हेल्प से मैंने इस मस्कारा को अप्लाई किया है। एंड ट्रस्ट मी गाइस, आप इस हैक को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। एंड इतना इजीली लग गया था एंड इतना अच्छे से अप्लाई हुआ था, क्या ही बोलूँ। एंड ये वाटरप्रूफ लाइनर है तो ऑब्वियसली मस्कारा भी वाटरप्रूफ हो जाएगा। तो इस तरीके से मैंने अपर वाटर लाइन पे एंड लोअर वाटर लाइन पे मस्कारा अप्लाई किया है। एंड उसके बाद ये वाली जो लैशेस है ये मैंने न्यू लिया था, तो मैंने थोड़ा सा आप लोगों से शेयर किया है, इसका लिंक आपको मिल जाएंगे, काफ़ी अच्छा लैशेस है। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे आइकॉनिक का ये वाले इल्यूमिनेटर को एज ए हाईलाइटर अप्लाई किया है। जहाँ जहाँ पे हमारा हाईलाइटेड पॉइंट है वहाँ पे मैंने हाईलाइट को अप्लाई कर लिया है। ऑल्सो आपको ब्राउ बोन पे भी हाईलाइटर को अप्लाई कर लेना है।
तो मैंने हाइलाइटर को अप्लाई कर लिया है। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे लिप कलर के लिए ब्लशेस का ये वाली लिप कलर अप्लाई कर रही हूँ। इसका शेड मुझे याद नहीं है, बट ये वाली जो ब्लशेस का लिप कलर ये काफ़ी अच्छा है। मैंने काफ़ी बार आप लोगों से शेयर किया है। एंड अब अगर आप लेना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे आई शेडो पैलेट में से रेड शेड को थोड़ा सा इस तरीके से प्लेस किया है। एंड then मैंने यहाँ पे इस तरीके का ज्वेलर के साथ इस लुक को कंप्लीट किया है। So that's my final look guys.
Hope कि आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आई होगी एंड आज का makeup look आपको पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को अपना प्यार जरूर दीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। और आप अगर तो मेरे चैनल पर नए हो तो please take a moment to subscribe the channel and also hit the bell icon for all video updates and notification. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे ऐसे ही खूबसूरत खूबसूरत makeup look के साथ। Till then bye bye, take care and thank you so much for watching this video. Lots of love guys, bye bye.